वही 36 गड में बच्चों के लिए नहीं सिक्षोकों के लिए आज से खुलेंगे स्कूल घर बैठे लगेगी ओनलाइन क्लास प्रदेश में आज से नया सिक्षा सत्र प्राराम हो रहा है कोरोना के खत्र को देखते हुए अभी शिक्षकों एवं स्टाफों के लिए शुरू हो रहा है स्कूल बच्चों के स्कूल आने पर पूर्ण प्रतिबंद रहेगा वहीं शिक्षक और स्टाफ एड्मीशन सहित अनिकार करेंगे जब तक कोरोना संक्रमन समान नहीं हो जाता तब तक बच्चों के लिए स्कूल नहीं खोला जाएगा नया सिक्षन सत्र में बच्चों को यूनिफॉर्म एवं पार्ट पुस्तक प्रदान की जाएगी दूसरी और प्रदेश के वनांचल इलाके में महला कक्षा में बच्चों की पढ़ाई के लिए सुझाव दिया जा रहा है इसके साथ स्मार्ट फोन नहीं होने पर बच्चे महला कक्षा में पढ़ेंगे प्रदेश में अभी कोरोना कंट्रोल में आया है दूसरी लहर थमने के बाद राज्य सरकार ने सभी सेवाओं में छूट दी है इस बीच तीसरी लहर की आशंकाओं को ध्यान में रखते हुए सरकार कोई भी चूप नहीं करना चाती है दूसरी और तीसरी लहर में बच्चों के ज्यादा प्रभावित होने की संभावना को लेकर भी सरकार सभी सुरक्षा उपायों पर ध्यान दे रही है